आज की इस वीडियो में दोस्तों हम कूलर की मोटर वाइंड करने वाले हैं और इसका स्टेटर का साइज़ भी आपको मैं बता देता हूँ। इसका जो स्टेटर का साइज़ है वो तकरीबन एक इंच का स्टेटर का साइज़ है और ये चौबीस स्लॉट का है। और इसमें हम जो वायर लगा रहे हैं वो aluminium का वायर लगा रहे हैं और aluminium का जो वायर है उसका गेज है उनतीस नंबर, उनतीस नंबर aluminium है और टर्न है 95 यानी पचानवे टर्न एक कोयल के अंदर हम लगा रहे हैं। और ये वाइंडिंग कर रहे हैं हम रनिंग वाली। रनिंग वाली वाइंडिंग करने के बाद हम स्टार्टिंग डालेंगे। स्टार्टिंग के टर्न भी आपको मैं बता दे, देता हूँ। स्टार्टिंग का जो टर्न रहेगा वो इकतीस नंबर aluminium रहेगा, वायर का गेज रहेगा एल-, aluminium इकतीस नंबर, वो टर्न रहेगा एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह टर्न हम इसमें लगाएंगे। तो वायर का गेज आपको मैं बता चुका हूँ, फिर से बता देता हूँ। रनिंग का उनतीस नंबर aluminium है और टर्न है पिचानवे टर्न मैंने एक कोयल में लगाए हैं और स्टार्टिंग एक सौ पंद्रह टर्न रहेगा और इकतीस नंबर वायर का गेज रहेगा। तो मैं इसमें जो रनिंग है वो डाल लेता हूँ। और पिच भी आपको मैं बता देता हूँ। पिच है एक से चार में हमको कोयल को दो बार घुमाना है और एक से छः में तीन बार कोयल को हमको घुमाना है। और रनिंग कोयल की जो साइज़ है वो है साढ़े अड़तीस इंच, अड़तीस इंच लंबाई की जो कोयल है वो रनिंग वाली है और स्टार्टिंग की रहेगा उनतीस इंच, उनतीस इंच स्टार्टिंग की लंबाई रहेगी कोयल की और रनिंग की रहेगी साढ़े अड़तीस इंच। दोस्तों मैंने रनिंग कोयल है वो डाल दिया है, आप देख सकते हो रनिंग कोयल मैंने डाल दिया है। और कोयल का जो साइज़ था वो साढ़े अड़तीस इंच का कोयल का साइज़ था, बिल्कुल फिक्स आया है, नहीं तो कोयल बड़ी है और ना ही छोटी है। तो जो साढ़े अड़तीस इंच का, अ, कोयल की जो लंबाई थी वो बिल्कुल सही है। अब आप बात दोस्तों मैंने रनिंग कोयल है वो डाल दिया है और कोयल का जो साइज़ था वो साढ़े अड़तीस इंच कोयल की लंबाई थी, बिल्कुल सही आ रहा है, नहीं तो कोयल बड़ी है और ना ही छोटी है, बिल्कुल फिक्स है। तो एक इंच स्टेटर के अंदर साढ़े अड़तीस इंच का कोयल बिल्कुल सही बैठता है। अब बात करते हैं दोस्तों स्टार्टिंग की। स्टार्टिंग के अंदर रहेगा एक से चार में एक बार ही कोयल को हमको घुमाना है। पहले हमने दो बार कोयल को घुमाया था, अब हमको एक बार ही कोयल को एक से चार में घुमाना है और एक से छः में तीन बार कोयल को घुमाना है इकतीस नंबर वायर से, और टर्न रहेगा एक सौ पंद्रह। तो स्टार्टिंग डालने से पहले हम डॉक्टर टेप लगाएंगे ताकि स्टार्टिंग और रनिंग आपस में शॉर्ट ना हो।